हेलो एंड वेलकम टू यूपी प्लिस भरती आनलाइन कोचिंग और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यूपी प्लिस कांस्टेवल में भरती होने के लिए हाइट चेस्ट और वेट कितनी होनी चाहिए और रॉनिंग के लिए कितने किलमेटर की दौड होती है चलिए दोस्तों सुरू करते हैं सबसे पहले लंबाई देख लेते हैं अगर आप सामान अन्य पिछला वर या फिर अन्सूची जात के भरती हैं तो आपकी लंबाई अगर आप पुरूस है तो 168 सेंटीमीटर होनी चाहिए अगर आप महिला है तो 152 सेंटीमीटर लेकिन अगर साथ साथ पूरूस हैं तो 160 सेंटीमीटर लंबाई होनी चाहिए और अगर महिला है अन्सूची जाती के तो आपकी लंबाई 147 सेंटीमीटर होनी चाहिए चिस्ट की बात कर लेते हैं यानि कि सीना अगर आप सामान ने जाती के हैं या पिछले वर के जाती के हैं या फिर अ तो आपकी 89 cm होना चाहिए और उसके बाद 5 cm का फुलाओ होना चाहिए अगर मालेजे आपका सीना बिना फुलाओ एक 80 है तो उसके बाद अगर जब फुलाने के बाद ना पेंगे तो आपका 5 cm एक Experience होना चाहिए, यानayd prêt था, तो 86 होना चाहिए फूलाने के बाद यानिasa, minimum 189 cm होना चाहिए और फिर उसके बाद 5 cm का फुलाव चाहिए अगर आप अनसासित जट्व, ज़न्जाती के बहरती हैं तो बीना फुलाएय के सीनह 77 cm होना चाहिए और फुलाने के बाद 82 cm होना चाहिए अगर आप महिला हैं तो महिलाओं के चेस्ट नहीं नापे जाते हैं उनका वजन नापा जाता है महिलाओं के वजन कम से कम 40 kg होने चाहिए चाहे आप सामान के हो चाहे अनपिशावर के हो हो चाहे अनसूशी जाते हो या फिर अनसूशी जन जाते के किसी भी जाते के हैं और आगर आप महिलाओं है तो आपकी जो बाहर होना चाहिए वह 40 kg कम से कम होना चाहिए हम दवड की बात कर लेते हैं नई नियमावली के अंसार रनिंग के नंबर नहीं दे जाएंगे बलकि 4.8 km की दौर पूर सो को 25 मिनट में और महिलाओं को 2.4 km की दौर 14 मिनट में पूरी करनी जरूरी होगी यानि कि इस टाइम के अंदर आपको दौर पूरी करनी है अगर आपको नहीं पता है तो इसके तौरंद बाद मैं एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं इसके बारे मताऊंगा कि नौक नी क्या होता है बोलेक्स क्या होता है या फिर ये सब चीजें क्या होती है और अगर ये प्रॉब्लम है आपको तो इसे ठीक कैसे की जाता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजिए ताकि कोई भी वीडियो आपका मिस ना हो और अगर ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईएगा और इस वीडियो को लाइक चरूर कीजिएगा और मैं कमेंट की रिपलाई तुरंत देता हूँ तो आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप मझे कमेंट करके पूँच सकते हैं इस वीडियो के देखने के लिए आपका